नमस्कार। बीते कई दिनों से खबरें आ रही हैं कि Salman Khan साउथ के सुपरस्टार thalapati vijay की हिट फिल्म मास्टर का रीमेक बनाने की सोच रहे हैं। इस बारे में वो कई बार मास्टर के मेकर्स से बात भी कर चुके हैं। कुछ दिनों पहले फिल्म के रीमेक से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई थी। खबर थी कि Salman Khan फिल्म का हूबहू रीमेक नहीं करना चाहते। उन्होंने मास्टर के मेकर्स से फिल्म की कहानी की फ्रेश स्क्रिप्ट को लेकर बात की है। इस प्रोजेक्ट से जुड़े एक सोर्स ने लीडिंग वेबसाइट को बताया था, Salman Khan अब किसी भी साउथ फिल्म का रीमेक नहीं करना चाहते हैं। उन्होंने ये साफ कर दिया है कि उन्हें मास्टर में विजय का किरदार जेडी बहुत पसंद आया है। उनका मानना है कि ये किरदार ऑडियंस को खुद से जोड़ने में कामयाब होगा। अभी तक सलमान ने ऐसा कोई रोल नहीं किया, इसलिए वो नए किरदार के लिए बहुत एक्साइटेड हैं। हालांकि इस रीमेक में केवल कैरेक्टर वही रहेगा, लेकिन फिल्म की कहानी एकदम अलग होगी। सलमान की मांग पर मास्टर के मेकर्स जेडी के रोल पर फिट होने वाली एक नई और ताज़ा कहानी लिखने का काम कर रही हैं। फिलहाल फिल्म की नई कहानी लिखने का काम चल रहा है और जैसे ही लेखक ये काम पूरा करते हैं वो Salman Khan से ये कहानी चेक करवाएंगे। सलमान ने साफ कर दिया है कि वो सेम स्टोरी पर काम नहीं करेंगे, उन्हें स्क्रिप्ट में दिन रात का अंतर चाहिए। बता दें, फैंस काफी वक्त से सलमान को मास्टर के रीमेक में देखने के लिए एक्साइटेड थे ही। हालांकि अब कहा यह भी जा रहा है कि Salman Khan इस फिल्म को नहीं करने वाले हैं। एक लीडिंग वेबसाइट की रिपोर्ट की माने तो Salman Khan ने मास्टर के रीमेक को करने का आइडिया टाल दिया है। इसकी वजह बताई जा रही है कि वो इसकी जगह अब दोबारा किसी कॉमेडी रोल को करने में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। रिपोर्ट्स की माने तो Salman Khan अब अनीस बज़मी की कॉमेडी फिल्म में काम करने जा रहे हैं। Salman Khan के मास्टर को ठुकराने से उनके फैंस को जरूर निराशा होगी, जो thalapati vijay के किरदार में उन्हें देखना चाहते थे। सलमान का बार बार प्लान बदलना ये दर्शाता है कि एक्टर अब करियर में कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। राधे के बाद सलमान की किरकिरी हुई है, उसके बाद वो सोच समझकर फिल्में साइन कर रहे हैं। फिलहाल वो कटरीना कैफ के साथ टाइगर जिंदा है 3 की शूटिंग में बिजी हैं, जो कि अगले साल रिलीज होगी। सलमान से जुड़ी इस खबर पर आपका क्या कहना है, कमेंट करके हमें जरूर बताएं।